दिल्ली की आपकारी नीती में कतित घोटाले से जुड़े ब्रश्टाचार के मामले में आरोपी दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल को CBI गिरफतार कर चुगी है अब इस मामले को लेकर CM केजरिवाल ने दिल्ली हाई कोट का दर्वाजा खटटाया है उन्होंने CBI की ओर से गिरफतारी और रिमांड को चुनोती दे दी है दिल्ली CM अभी नियायक हिरासत में है आम आदमी पार्टी प्रमुख की शनिवार को तीन दिन की हिरासत खत्म हो गई है इसके बाद दिल्ली की अदालत ने उन्हें 12 जुलाई तक नियायक हिरासत में भेज दिया है कोट ने कहा था कि उनका नाम आब गारी नीती मामले में मुख्य साजिश करताओं में से एक के रूप में सामने आ रहा है इजेंसी ने 14 दिन की नियायक हिरासत की मांग करते हुए दावा किया था कि अरविंद केजरिवाल ने जाच में सयोग नहीं किया और टालम टोल वाले जवाब दे रहे हैं इजेंसी ने कहा कि केजरिवाल गवाहों को प्रभावित करने की कोशिश कर सकते हैं मुख्यमंत्री को 26 जून को अवकाशकीन जज अमिताब रावत ने 3 दिन के लिए CBA हिरासत में बेज दिया था उन्होंने कहा था कि इस समय गिरफतारी को अवैद नहीं कहा जा सकता हाला कि जज ने कहा था कि गिरफतारी अवैद नहीं है लेकिन CBA को अति उत्सा ही नहीं होना चाहिए बाद में 29 जून को अवकाशकालीन जज सुनैना शर्मा ने किजरिवाल को नियाएक हिरासत में बेज दिया था क्योंकि CBA ने इस समय उनकी आगे की रिमांड की मांग नहीं की थी पिछले सब्ता ही जाँच एजिंसी ने तिहार जेल में मुख्यमंत्री से पूश्टाच की थी दिली के मुख्यमंत्री के जुरिवाल को 21 मार्च को एडी ने गिरफतार कर लिया था माई में उन्हें आम चुनावों को मद्दे नजर रखते हुए एक जून तक सुप्रीम कोट द्वारा अंतरिम जमानत दी गई थी उन्होंने दो जून को तेहार जेल में सरेंडर किया था उन्होंने सरेंडर करने से पहले अपने स्वास्त का हवाला देते हुए सुप्रीम कोट से एक सक्ता अंतरम जमानत बढ़ाने की अपील की थी इसे कोट ने खारिच कर दिया था अर्विंद केजरिवाल और कुछ अन्य आम आदमी पार्टी नेताओं पर आरोप है कि उन्होंने शराब मीती बनाने के बदले में व्यपारियों और नेताओं से एक समू से सो करोड रुपई की रिश्वतली है दिल्ली के उपरा जिपाल दुआरा शराब लाइसेंस देने की कतित और नियमिताओं की जाच के आदेश देने के तुरंत बाद शराब नीती को रद कर दिया गया था अब देखना ये है कि आने वाले समय में क्या के जरिवाल को नयायलाय जमानत देगी की नहीं